नमस्कार, आज हम रागी चिल्ला बनाएंगे। ये वेट लॉस में बहुत हेल्प करता है और ये बहुत ही गुणकारी होता है। इसके लिए रागी आटा एक कप, गेहूं का आटा एक चौथाई कप, प्याज बारीक कटा हुआ एक चौथाई कप, शिमला मिर्च एक चौथाई कप, गाजर बारीक कटी हुई, धनिया दो बड़े चम्मच, हरी मिर्ची दो बारीक कटी हुई, अजवाइन एक चौथाई छोटी चम्मच, नमक एक चम्मच या स्वाद अनुसार, काली मिर्च पाउडर एक चौथाई छोटी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधे चम्मच या स्वाद अनुसार। सबसे पहले हम एक बाउल लेते हैं। बाउल में हम डाल देंगे रागी या नाची का आटा और इसमें डाल देंगे गेहूं का आटा। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, थोड़ी सी क्रश करी हुई काली मिर्ची, आप इसका फाइन पाउडर भी डाल सकते हैं। अजवाइन लेंगे, अजवाइन को हम हाथ में क्रश कर देंगे। ऐसा करने से इसका स्वाद और बढ़ जाता है। लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और इसको पहले सूखा ही अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि सूखे मसाले अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। अब हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। तीखा आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, गाजर, धनिया की पत्तियां। धनिया डालने से इसका स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है। बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ा थोड़ा पानी डाल लेंगे। थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही हम बैटर को तैयार करेंगे। अगर हम एकदम से सारा पानी डाल देंगे तो जो बैटर है उसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे। रागी के आटे में कैल्शियम, आयरन भरपूर मात्रा में होता है। बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है। अब इसमें थोड़ा सा और पानी डाल देंगे और इसका पतला घोल बनाएंगे। रागी डायबिटीज़ में बहुत फ़ायदेमंद होती है। स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट दे देंगे। रागी का आटा हमारे वजन को भी कम करता है। एक हम फ्राइंग पैन लेंगे और मीडियम लो आंच पर रखकर तवे के ऊपर हम 2-3 बूंदे तेल के डालकर इसको चारों तरफ पोंछते हुए फैला देंगे। कड़छी लेंगे, कड़छी को भरकर तवे के ऊपर हम बैटर को फैला देंगे और कड़छी की सहायता से बड़े ध्यान से चारों तरफ इसको फैला देंगे धीरे धीरे, ताकि चीला है वो टूटने ना पाए। धीमी आंच पर हम इसको अच्छी तरह से पकने देंगे। थोड़ा सा तेल डाल देंगे चारों तरफ किनारों के ऊपर और इसको नीचे से अच्छी तरह पकने तक, क्रिस्पी होने तक हम इसको पकने देंगे।
नीचे से ये अच्छी तरह से पक गया है और क्रिस्पी हो गया है। चलिए अब हम इसको पलट देते हैं ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए और धीरे-धीरे इसको हल्का-हल्का दबाते हुए पकाएंगे। हल्का हल्का दबाते हुए इसको पकाएंगे ताकि ये चारों तरफ से अच्छी तरह से पक जाए। आंच को हम धीमा ही रखेंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। इसको आप नाश्ते में भी खा सकते हैं। चिल्ला हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे तवे से उतार देंगे। दूसरा चिल्ला भी हम इसी तरह से बनाएंगे। इसको फैला देंगे धीरे से। ये थोड़ा सा मोटा बनता है क्योंकि सब्जियां इसमें होती हैं। लो फ्लेम पर धीमी आंच पर हम इसको पकने देंगे। ऊपर और नीचे से थोड़ा सा तेल लेकर या घी लेकर हम इसके चारों किनारों पर फैला देंगे और इसको पकने तक और हल्का ब्राउन होने तक इसको पकाएंगे। ये पक गया है। अब हम इसको पलट देंगे और नीचे की तरफ से भी इसको अच्छी तरह से सिकने देंगे। देखिए अच्छी तरह से पक भी गया है और क्रिस्प भी हो गया है। दूसरी साइड भी अच्छी तरह से पक गई है, गोल्डन हो गई है। चिल्ला बनकर तैयार हो गया है। आप इसे ज़रूर बनाइए, खाइए। नरम पौष्टिक चिल्ला बनकर तैयार हो गया है। इसे दही और चटनी के साथ खाइए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मज़ा लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।